Hello students, welcome to my desk. आज है डेट 19 जून 2020। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपकी सभी एग्जाम्स में Current Affairs से रिलेटेड आज के डेट से कौन-कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो पेन पेपर ऑन कर लीजिए और सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को नोट डाउन करते चलिए और वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपका कोई भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मिस ना हो। आपकी पहली अपडेट है आज की, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत का अस्थायी सदस्य के रूप में कार्यकाल कितने वर्षों का होगा? एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष। आपका राइट ऑप्शन है इसमें दो वर्ष। देखिए, भारत को हाल ही में आठवीं बार UNSC में नॉन परमानेंट मेंबर के रूप में चुन लिया गया है। इससे पहले भारत को सात बार चुना जा चुका है। 2021-22 तक के कार्यकाल के लिए एशिया प्रशांत श्रेणी से भारत का यह चुनाव किया जाएगा, किया गया है और 10 साल बाद भारत इसमें नॉन परमानेंट मेंबर के रूप में चुना गया है। ठीक है, भारत को एक सौ बयानवे में से एक सौ चौरासी वोट इसमें प्राप्त हुए हैं और यूएन में भारत के भी स्थायी प्रतिनिधि हैं। कौन है? टी एस तिरुमूर्ति। और पांच परमानेंट जो मेंबर होते हैं वो हैं उसमें China, France, Russia, United Kingdom और यूएसए। ठीक है, UNSC में सदस्यता क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि ये संयुक्त राष्ट्र में जो भी क्रिटिकल डिसीजंस होते हैं वे UNSC में ही होते हैं। भारत और इससे रिलेटेड देश चाहते हैं कि सिक्योरिटी काउंसिल से, से रिलेटेड रिफॉर्म सब लाई जाएं और सिक्योरिटी काउंसिल में पांच परमानेंट मेंबर्स हैं जिनकी हमने बात की है अब भी, उनमें बदलाव किया जाए और भारत को उसमें जगह दी जाए। बात कर लेते हैं यूएन की, तो हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, मेंबर हैं 193, यूएन चार्टर साइंड हुआ था 26 जून 1945 को। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, Tennis के प्रतिष्ठित USopen ग्रैंड स्लैम का आयोजन कब किया जाना निर्धारित किया गया है? 1 जुलाई से 20 जुलाई, 15 जुलाई से 29 जुलाई, 24 अगस्त से 13 सितंबर या 5 सितंबर से चौबीस पच्चीस सितंबर। ठीक है, आपका राइट ऑप्शन है इसमें 24 अगस्त से 13 सितंबर। देखिए, हाल ही में न्यूयॉर्क के गवर्नर है एंड्रयू क्यूमो, इन्होंने हाल ही में ग्रैंड स्लैम कराने की यहाँ पे मंजूरी दे दी है और यूनाइटेड स्टेट्स Tennis एसोसिएशन ने कहा है कि ग्रैंड स्लैम को बगैर दर्शकों के ही इस बार कराया जाएगा। पिछली बार का जो ग्रैंड स्लैम था वो नडाल ने USopen के फाइनल में रूस के दानिल मेदवेदेव को हराकर चौथी बार जीता था। बात कर लेते हैं USopen की, तो इसकी स्थापना हुई थी, खेला जा रहा है 1881 यानी कि 1881 से। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, गरीब कल्याण योजना का शुभारंभ प्रधानमंत्री मोदी द्वारा कहाँ से किया जाना है? रतलाम मध्य प्रदेश, ललितपुर उत्तर प्रदेश, अकोला महाराष्ट्र या खगड़िया बिहार। आपका राइट ऑप्शन इसमें खगड़िया बिहार। ठीक है, प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा 20 जून 2020 को यह गरीब कल्याण रोजगार अभियान का शुभारंभ किया जाएगा। कोविड लॉकडाउन के बाद में बड़ी संख्या में पूरे देश के श्रमिक विभिन्न राज्यों में अपने पहुंचे हैं और वहां पर लोगों के कौशल की जानकारी सरकार के द्वारा जुटाई गई है और लगभग सभी श्रमिक जो हैं किसी न किसी एक कौशल में निपुण पाए गए हैं। ठीक है, अब सरकार उन्हें रोजगार देने जा रही है और यह जो रोजगार स्कीम है गरीब कल्याण रोजगार योजना, उसको लगभग छः राज्यों में बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड और उड़ीसा में 116 जिलों में सरकार चलाने जा रही है। ठीक है, 125 दिनों तक यह अभियान चलाया जाएगा और 25 कार्यों का तीव्र और केंद्रित कार्यान्वयन इसमें किया जाएगा और 50,000 करोड़ रुपए की संधारित राशि का इसमें लक्ष्य रखा गया है। इसमें लगभग 12 विभिन्न मंत्रालय साथ में काम करेंगे। ठीक है, इतना आपको उस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, मुंबई के अस्पतालों में बेड एवं वेंटिलेटर की उपलब्धता हेतु कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? वेंटी मम app, A I R M H app, B V Mumbai app या एयरवेंटी एप। आपका राइट ऑप्शन है इसमें एयरवेंटी एप। ठीक है, एयरवेंटी एप की मदद से मुंबई के लोगों को यह पता लग सकेगा कि वह जिस इलाके में रहते हैं वहाँ पर कोरोना की क्या स्थिति है और अगर वे बीमार पड़ते हैं तो उन्हें किस अस्पताल में जाना चाहिए, कहाँ पर कितने बेड्स की उपलब्धता है, साथ ही कितने वेंटिलेटर्स की उपलब्धता वहाँ पर है। इसके लिए सरकार ने एक एयरवेंटी एप वहाँ पर लॉन्च किया है। इतना आपको उस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, भारतीय निर्यात आयात बैंक द्वारा हाल ही में किस एक देश को इक्कीस दशमलव पाँच सात करोड़ डॉलर की ऋण सहायता दी है? युगांडा, तंजानिया, malavi या केन्या। आपका राइट ऑप्शन है इसमें malavi. देखिए, ठीक है, भारतीय निर्यात आयात बैंक है ये exim_bank, इन्होंने हाल ही में malavi सरकार को इक्कीस दशमलव पाँच सात करोड़ डॉलर की ऋण सुविधा प्रदान की है और इसके माध्यम से सिंचाई नेटवर्क, तंबाकू थ्रेशिंग संयंत्र, कपास प्रसंस्करण सुविधाएं, ग्रीन बेल्ट इनिशिएटिव, चीनी प्रसंस्करण उद्योग, ईंधन भंडारण सुविधा इत्यादि के लिए सरकार काम करेगी। और भारत इस लोन दिए जाने के बाद में अब तक malavi सरकार को उनचालीस दशमलव पाँच सात करोड़ डॉलर की कुछ पाँच सुविधाएं प्रदान कर चुका है। ठीक है, इतना आपको उस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, हाल ही में किस देश ने क्रिकेट मैच में फिक्सिंग को कानून अपराध की श्रेणी में रखा है? श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान या दक्षिण अफ्रीका। आपका राइट ऑप्शन है इसमें पाकिस्तान। देखिए, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री और PCB के मुख्य संरक्षक हैं इमरान खान। इन्होंने हाल ही में देश में मैच फिक्सिंग को अपराध का दर्जा बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस नई संहिता के तहत बोर्ड मैच फिक्सिंग और स्पॉट फिक्सिंग को अपराध का दर्जा देगा और इसके लिए कड़े दंड का प्रावधान भी करेगा, जिसमें कि जेल भी शामिल होगी। PCB अभी फिलहाल में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी के भ्रष्टाचार निरोधक आचार संहिता का पालन करता है, जिसमें सजा का प्रावधान बेहद कमजोर है, जिसके लिए खिलाड़ी भ्रष्टाचार के लिए आतुर होते हैं और क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि कुछ साल के प्रतिबंध के बाद उनकी दोबारा वापसी हो जाएगी। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, किस एक पूर्वोत्तर राज्य द्वारा हाल ही में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को दस प्रतिशत आरक्षण दिए जाने के केंद्र के फैसले को राज्य में लागू किया है? असम, सिक्किम, मणिपुर, मिजोरम। ठीक है, आपका राइट ऑप्शन है इसमें सिक्किम। देखिए, पहली चीज़ तो आप इसमें ये समझ लीजिए कि केंद्र सरकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामे में कहा गया था कि जो EWS के प्रावधान है वो राज्य सरकार अपनी मर्जी से अपने राज्य में लागू कर सकती है। तो इसलिए अभी सिक्किम ने क्या किया है, राज्य मंत्रिमंडल ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को दस प्रतिशत केंद्रीय आरक्षण की जो अनुमति है उसको देने का फैसला किया है, जो S C, S T, O B C के आरक्षण वर्ग में नहीं जो लोग आते हैं उनके लिए है ये। ठीक है, अब ये कौन-कौन योग्य व्यक्ति इसमें पात्र होंगे? वार्षिक पारिवारिक आय आठ लाख रुपए से कम होगी एवं जो निम्न सीमाएं हैं एक हज़ार वर्ग फुट से कम का कम मकान जो है नगर पालिका क्षेत्र में और इत्यादि जो ये निम्न बिंदु को पूर्ण करता होगा वो इस EWS के क्षेत्र में आएंगे। आरक्षण तकनीकी और वैज्ञानिक पदों और अन्य क्षेत्र ऐसे पदों पर लागू नहीं होगा जो केंद्रीय सेवाओं के दायरे से बाहर होते हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं सिक्किम की। राजधानी है गैंगटोक, सीएम है प्रेम सिंह तमांग, राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, हाल ही में Fifa द्वारा जारी ताज़ा फुटबॉल वर्ल्ड ranking में कौन सा देश प्रथम स्थान पर रहा है? ब्राजील, फ्रांस, क्रोएशिया या बेल्जियम? आपका राइट ऑप्शन इसमें बेल्जियम। देखिए, हाल ही में फुटबॉल की जो नियामक संस्था है Fifa, उन्होंने हाल ही में जून के लिए ताज़ा वर्ल्ड ranking जारी की है, जिसमें कि बेल्जियम पहले स्थान पर, फ्रांस दूसरे, ब्राज़ील तीसरे, उरुग्वे चौथे और क्रोएशिया पांचवें स्थान पर रहा है। इसमें भारत का स्थान 108 है, जो कि जो विगत वर्ष में वर्ल्ड ranking जारी की गई थी उसमें भी भारत का स्थान 108वें नंबर पर ही था। ठीक है, बात कर लेते हैं Fifa की। तो federation international de football association इसका फुल फॉर्म होता है। मोटो है for the game for the world. इसकी स्थापना हुई थी 21 मई 1904 यानी कि 1904 में। स्थापना हुई थी पेरिस फ्रांस में, परंतु इसका मुख्यालय है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, चौथे एशियाई युवा पैरा खेलों की मेजबानी किस देश को सौंपी गई है? अफगानिस्तान, ईरान, BAHRAIN या मलेशिया? आपका राइट ऑप्शन है इसमें BAHRAIN. देखिए, BAHRAIN को हाल ही में एशियाई पैरालंपिक समिति के द्वारा ये, ये चौथे एशियाई युवा पैरालंपिक खेलों की मेजबानी सौंपी गई है। यह खेल जो है अगले साल 1 से 10 दिसंबर तक के बीच में आयोजित किए जाएंगे। इसमें 20 साल से कम उम्र के लगभग 800 खिलाड़ियों के भाग लेने की संभावना है। प्रतियोगिता में 9 खेलों को जगह दी गई है, जिसमें कि एथलेटिक्स, बैडमिंटन, पावर लिफ्टिंग, तैराकी और टेबल Tennis इत्यादि गेम शामिल हैं। यह पहला अवसर है जबकि BAHRAIN एक बड़ी पैरालंपिक सॉरी पैरा खेल प्रतियोगिता की मेजबानी करेगा और उसका राष्ट्रीय संघ जो है वो इस खेलों का उपयोग देश में पैरालंपिक अभियान को मंच प्रदान करने के लिए करना चाहता है। बात कर लेते हैं BAHRAIN की, तो इसके प्राइम मिनिस्टर हैं खलीफा बिन सलमान अल खलीफा। कैपिटल है मनामा, ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं इसमें अरबिक। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, AIIB ने हाल ही में कोरोना से लड़ने हेतु भारत को कितना लोन दिए जाने की मंजूरी दी है? साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर, पाँच सौ मिलियन डॉलर, साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर या एक हज़ार मिलियन डॉलर। आपका राइट ऑप्शन है इसमें साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर। देखिए, हाल ही में एशियाई इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने भारत को साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर लगभग पाँच हज़ार छः सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का ऋण प्रदान करने को मंजूरी दी है। लाखों लोगों पर कोविड नाइन्टीन महामारी के बुरे प्रभावों को देखने के लिए और इस, इस पर सख्त कदम उठाने के लिए AIIB के द्वारा यह लोन दिया गया है। विश्व बैंक ने भी हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की थी जिसके अनुसार भारत में आए लगभग 270 मिलियन लोग राष्ट्रीय गरीबी रेखा से नीचे हैं और लगभग इक्यासी मिलियन लोग घनी आबादी वाली अनौपचारिक बस्तियों में रह रहे हैं जिनकी स्वास्थ्य सेवाओं तक सीमित पहुंच है। इसलिए वहां पर कोरोना संक्रमण को से निकालना उन्हें बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, बात कर लेते हैं एशियाई इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की। तो फॉर्मेशन हुई थी 16 जनवरी 2016 को और जो ट्रीटी साइन की गई थी 25 दिसंबर 2015 को। हेडक्वार्टर है इसमें बीजिंग चाइना में। रीजन सर्व्ड जो करता है ये एशिया और ओशियन एशिया के, ओशियानिया के रीजन को सर्व करता है और मेंबरशिप है इसमें 102 मेंबर्स हैं टोटल। ठीक है, बात कर लेते हैं उस क्वेश्चन की जो आपको कल दिया गया था सॉल्व करने के लिए। हाल ही में दिवंगत लोक गायक हीरा सिंह राणा का संबंध किस राज्य से था? हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड या झारखंड? आपका राइट ऑप्शन था इसमें उत्तराखंड। ठीक है, इस प्रश्न का आज आपको उत्तर देना है। पद्मश्री पुरस्कार हेतु नामांकित I am Vijayan किस खेल से संबंधित है? Tennis, शतरंज, फुटबॉल, घुड़दौड़।
मैं आपसे फिर से कहूँगा दोस्तों कि जब भी आप कमेंट बॉक्स में अपना उत्तर लिखा करें तो उसे जितना भी हो सके डिटेल में लिखा करें, क्योंकि कोई भी चीज़ जब आप एक बार डिटेल में लिख देंगे तो दोबारा आप उसे फिर कभी भूलेंगे नहीं। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप उसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।